कवच का सफलतापूर्वक डिमॉन्स्ट्रेशन हो चुका है और उसके बाद तमाम लोग जानना चाहते होंगे कि आखिरकार कवच है क्या, क्योंकि जब कवच की बात करते हैं तो कवच का सीधा-सीधा मतलब होता है कोई ना कोई ऐसा बचाव वो जो आपको परेशानी से रोके। तो यहाँ पर उस टेक्नोलॉजी को दिखाया गया है, अलग-अलग पार्ट्स को दिखाया गया है, ये टेक्नोलॉजी कैसे काम करती है उसके बारे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ इस टेक्नोलॉजी को बताने के लिए हैं। क्या नाम है भाई साहब आपका?
सुब्रमण्यम है।
सुब्रमण्यम जी, यहाँ पर जो चीज़ें प्रदर्शित हैं इनके बारे में हम जानना चाहते हैं।
इसको बोलते हैं driver monitoring interface and this called R F I D antenna, this called R F I D tag, this called R F loco R F antenna, this called G P S G S M antenna and this called station master interface and this is the stationary kavach जो आप लिंगमपल्ली में देखा होगा। और ये लो, लोको है, लोको टिकास है, ये लोको में डालता है, रखा हुआ रहता है और ये स्टेशनरी टिकास स्टेशन में रखा हुआ रहता है। तो <clears throat> इंजन जब स्टेशन के पास आते हैं थ्रू एंटीना कम्युनिकेट होके आता है।
मतलब जब स्टेशन के पास आया तो ये जो सिस्टम है इसके पास इंफॉर्मेशन आ जाती है। तो यहाँ पर जब इसके पास इंफॉर्मेशन पहुँचती है और कैसे कैसे क्या क्या होता है, आइए हम आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाते हैं कि किस तरीके से आरएफआईडी काम करती है और किस तरीके से इसको इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर अलग-अलग चीज़ें हैं। रेलवे स्टेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर किस तरीके का सेटअप लगाया गया है वो आप देख सकते हैं। एसटी कैश, साथ ही साथ रिले रैक और जीएसएम जीपीएस एंटीना स्टेशन के ऊपर लगा होता है। इसी तरीके से वहाँ पर रिले रूम है। तो यहाँ पर जो कवच का जो आर्किटेक्ट है यानी पूरा का पूरा सेटअप है उसको दिखाया गया है। अगर हम लोको के अंदर की बात करें तो लोको में आरएफआईडी लगी रहती है जो ट्रैक के नीचे होती है। यहाँ ट्रैक के नीचे आरएफआईडी दिखाई गई है और इस यहाँ पर रीडर लगा होता है, यानी आरएफआईडी के जो सिग्नल्स हैं उनको पढ़ने के लिए जो रीडर चाहिए वो यहाँ पर लगा हुआ है। साथ ही साथ इसमें डीएमआई यानी एक ऐसा पैनल जो लोको केबिन के अंदर होता है जहां पर लोको पायलट के पास इंफॉर्मेशन मिलती रहती है कि आगे सिग्नल क्या है, किस तरीके की चीज़ें, यानी कैब सिग्नलिंग की जो व्यवस्था है उसके अंदर होती है। और इसी तरीके से आप देख सकते हैं लोको टीकैस की भी यहाँ पर अंदर पूरी व्यवस्था की जाती है। और ऊपर की अगर हम बात करें तो रेडियो फ्रीक्वेंसी एंटीना लगा रहता है, जीपीएस एंटीना लगा रहता है और इसी तरीके की तमाम चीज़ें हैं जिनको इसमें लोको के अंदर लगाया जाता है। यानी जब ट्रैक पर लोको चलता है तो कहीं ना कहीं उसकी तमाम जानकारियां हम कह सकते हैं सिस्टम के अंदर जाती रहती हैं। और स्पीड सेंसर भी लगा रहता है, यानी एक स्पीड से ज़्यादा स्पीड से अगर ये लोको चलाया जाता है तो तुरंत इसकी इंफॉर्मेशन सिस्टम में चली जाती है। और ये जो इंफॉर्मेशन है वो कहीं ना कहीं आसपास के जो रेडियो टावर हैं जो जगह जगह पर लगाए जाते हैं उनके पास जाती है और वो आगे भेज देते हैं। यानी ये पूरा का पूरा सिस्टम जो कि अब काम करना शुरू हो चुका है, एससीआर में इसका इस्तेमाल भी शुरू हो गया है और आज रेल मंत्री ने इसका हम कह सकते हैं सफलतापूर्वक एक तरीके से प्रदर्शन भी किया। तो इसकी सारी डिज़ाइन यानी किस तरीके की चीज़ें हैं, मोटा-मोटी जो चीज़ें हैं उनको यहाँ पर दिखाया गया है। और आने वाले दिनों की अगर हम बात करें तो कवच का जो टारगेट है वो दो रास्तों पर है। पहला रास्ता है दिल्ली से हावड़ा के बीच में, दूसरा रास्ता अगर हम उसकी बात करें तो दिल्ली से मुंबई के बीच में, यानी कुल मिलाकर 2000 किलोमीटर रास्ते पर कवच को लगाए जाने की बात कही गई है, यानी इस फाइनेंशियल ईयर में वो लगा दिया जाएगा। अगर इसकी कीमत की बात करें तो कीमत काफ़ी कम है, मेड इन इंडिया है, यानी आत्मनिर्भर भारत की तरफ एक बड़ा कदम माना जा रहा है। और खुद रेल मंत्री का कहना है कि इसके एक्सपोर्ट करने की भी संभावना है। कैमरामैन डी के शर्मा के साथ सिद्धार्थ, न्यूज स्टेशन, सिकंदराबाद।